Hello friends, welcome back to our channel. आप सभी कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे ही होंगे। आज हम देखेंगे नारियल की बर्फ़ी। अभी रक्षाबंधन आ रहा है और फिफ्टीन अगस्त भी है इंडिपेंडेंस डे, तो दो टाइप से बर्फ़ी बनाएंगे आज हम, जो कि इंडिपेंडेंस डे के लिए भी काम आएगी और वो हमें रक्षाबंधन के लिए भी काम आएगी और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में हमने इसे बनाया है। तो चलिए फिर देखते हैं इसे कैसे बनाना है।
यहाँ पर हमने कोकोनट ले लिया है, एक पूरा कोकोनट लिया है। तो मैंने इसके पहले भी अपलोड की है रेसिपी कोकोनट को कैसे फोड़ना है और उसे कैसे स्टोर करके रखना है। तो अगर आपने वो रेसिपी नहीं देखी है तो मैं ऊपर आई बटन में उसका लिंक और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक शेयर कर दूँगी। तो यहाँ पर हमने कोकोनट के छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं और टुकड़े करके ये देखिए इस तरह से हमें उसका जो ऊपर का लेयर है उसे निकाल लेना है, जिससे कि हम जो बर्फ़ी बनाएंगे वो बहुत ही अच्छी सफ़ेद कलर की बनेगी। तो अभी हमने सारे छोटे टुकड़े कर लिए हैं इसके और अभी हम इसे ग्राइंडर में घुमाएंगे। तो ग्राइंडर में हमें कैसे घुमाना है इसे वो भी मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि अगर थोड़ा सा मैंने इसे सुखा लिया है कोकोनट को और फिर इसे हमें ग्राइंड करना है, नहीं तो बहुत ही मॉइस्चर आ जाएगा बर्फ़ी में। तो आप देख ही सकते हैं इसे थोड़ा सा चलाना है, फिर बंद कर देना है, फिर चलाना है, फिर ऐसा करने से हमारा कोकोनट अच्छे से ग्रेट हुए जैसा बनेगा, नहीं तो फिर पेस्ट बन जाएगा। तो आपको इसे कम ज़्यादा करते हुए इसे बनाना है। तो अभी मैंने यहाँ पर गैस पर एक पैन रख दिया है और यहाँ पर एक टीस्पून जितना मैंने यहाँ पर घी ले लिया है। घी के गर्म होते ही हमने जो कोकोनट हम ग्राइंड करके रखा था उसे हम यहाँ पर ऐड कर देंगे और इसे हमें चलाते रहना है। स्लो स्पीड में ही हमने इसे रखा है और इसके ड्राई होने तक हमें इसे चलाते रहना है। जो मॉइस्चर है वो ख़त्म होना चाहिए। तो इसी तरह से हम इसे चलाते रहेंगे। यहाँ पर हमारा कोकोनट हो चुका है, हमने इसे निकाल लिया है। तो यहाँ पर हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम अलग से निकाल लेंगे। और इसी पैन में मैंने यहाँ पर पाव कप जितना दूध ले लिया है और इसी में हम ऐड करेंगे थ्री फोर्थ कप जितनी चीनी। तो इसे हमें अच्छे से मेल्ट होने तक पकाना है और उसके बाद हमें इसे एक से दो बॉईल आने तक इसे बॉईल करना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर हमारी शुगर भी मेल्ट हो चुकी है। तो अभी हम अपने जो आ, हमने कोकोनट को भून कर रखा था उसे हम इसमें ऐड कर देते हैं। अभी हमें इसे अच्छी तरह से मिला लेना है। आप चाहे तो इसमें इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन इलायची पाउडर से थोड़ा डिफरेंट टेस्ट आएगा, कोकोनट का टेस्ट दब जाएगा, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर ऐड नहीं की है। तो ये देखिए जब तक हमारा पैन अच्छे से छूट नहीं जाता है तब तक हमें इसे मिक्स करते हुए पका लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर जो केक का टिन आता है वो ले लिया है और उसे मैंने थोड़ा सा घी लगा लिया है। अभी हम इसमें बर्फ़ी को सेट कर लेंगे। आप यहाँ पर कोई भी थाली भी ले सकते हैं या फिर डीप जो डिब्बा आता है वो भी ले सकते हैं। तो अगर आप डिब्बा लेते हैं तो उसमें बटर पेपर ऐड करिए। यहाँ पर मैंने कटोरी को थोड़ा सा घी लगा लिया है जिससे कि हमारी बर्फ़ी में अच्छा सा प्लेन सा शेप आ जाएगा। तो इसे मैंने यहाँ पर अच्छे से सेट कर लिया है। और अभी हमें इसे तीन से चार घंटे ऐसे ही बाहर ही रखना है, हमें इसे फ्रिज में नहीं रखना है, तो अच्छे से सेट हो जाएगी। और जो बाकी थोड़ा मैंने मिश्रण रखा था उसमें मैंने दो पार्ट्स कर लिए हैं और तीन पार्ट किए हैं। एक में ग्रीन कलर ऐड किया है और एक में ऑरेंज कलर ऐड किया है। तो इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने एक छोटा सा प्लास्टिक का जो डिब्बा था वो ले लिया है, इसमें बटर पेपर ऐड किया है और इसे ग्रीस कर लिया है। तो नीचे हम ग्रीन कलर डाल देंगे और बीच में हम वाइट कलर डाल देंगे और ऊपर हम ऑरेंज कलर डाल देंगे। तो हमारा यहाँ पर तिरंगा बर्फ़ी भी बन जाएगी। तो आपको पंद्रह अगस्त के लिए भी ये बना सकते हैं या फिर आपको वाइट कलर चाहिए है तो आप रक्षाबंधन के लिए भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको आज की हमारी एक ही बैट मिश्रण में दो टाइप की बर्फ़ी कैसी लगी है? अगर अच्छी लगी है तो नीचे कमेंट करना ना भूलिए। आपके कमेंट हमें मोटिवेट करते हैं और भी नई नई रेसिपीज़ लेकर आने के लिए। तो इसे भी हमें आ, ऐसे ही सेट कर लेना है तीन से चार घंटे के लिए। फ्रिज के बाहर ही सेट कर लेंगे हम। तो दोनों को अभी हम ऐसे ही रख देते हैं। यहाँ पर मेरे पास चांदी वर्क है तो मैंने सोचा वही लगा लेते हैं। अगर आपके पास है तो आप लगाइए या फिर आप ऐसे ही इसे छोड़ सकते हैं, आ, या फिर आप इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी बर्फ़ी को सेट होते हुए तीन से चार घंटे हो चुके हैं। अभी हमें एक चाकू से इसके इसे कट कर लेना है। तो चाकू से जब भी कट करेंगे आपको चाकू को पोंछ लेना है और फिर से इसे आ, दूसरे दूसरा कट करने के पहले इसे पोंछ लेना है। तो इससे क्या होगा, हमारी जो बर्फ़ी है वो अच्छे से कट होगी। और आप देख ही सकते हैं बर्फ़ी बहुत ही अच्छे से कट हो रही है। और यहाँ पर हमारी तिरंगा बर्फ़ी भी बहुत ही अच्छे से सेट हो चुकी है। अभी हम इसे भी कट कर लेते हैं। ये देखिए इस तरह से बहुत ही सुंदर कलर आया है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और कमेंट हमारे साथ शेयर करना ना भूलिए। तो मिलते हैं ऐसे ही नई इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।